हेलो फ्रेंड्स, जो आज का वीडियो है वो LZW Encoding पर है, जो कि आपकी last dictionary adaptive dictionary technique की टेक्निक है। ये जो इससे प्रीवियस और टेक्निक्स थी एल जेड सेवेंटी वन, मतलब एल जेड सेवन सेवन और एल जेड वन और एल जेड सेवेंटी एट और एल जेड टू, उसको भी कस्ट और कस्टमाइज करके LZW Encoding scheme बनाई। जैसे आपने देखा कि for the case of LZ77 हम ट्रिपलेट भेजते थे, उसको हमने इनपुट को और कस्टमाइज करा LZ78 में, तो हमने ट्रिपलेट की जगह डबलेट भेजना, इसको हमने और कस्टमाइज करा तो LZW Encoding में हम सिर्फ इंडेक्स वैल्यू को ही सेंड करेंगे रिसीवर एंड पर। ओके, इसमें एक चीज और ध्यान रखनी है कि LZ78 approach में आपने एग्जाम्पल में जैसे देखा कि जिस सिंबल तक के लिए आप Encoding कर लेते हैं, हम नेक्स्ट इटरेशन में उसके हम आगे वाले सिंबल से Encoding स्टार्ट करते थे। यहाँ पर हम L for the LZW case जिस सिंबल पर हम कोडिंग खत्म करेंगे, नेक्स्ट इटरेशन में हम कोडिंग उसी लास्ट सिंबल्स जो आपने यूज करा है उससे कोडिंग स्टार्ट करेंगे। मतलब जो आपका प्रीवियस वाला Encoding की एंट्री है उसका लास्ट सिंबल और जो नेक्स्ट इटरेशन, इटरेशन में आपका जो स्टार्टिंग सिंबल है वो आपका सेम होगा। उसके लिए हम एक एग्जाम्पल करते हैं डायरेक्टली, तो जिससे आपको समझ में आ जाए। एक चीज और ध्यान रखनी है, जैसे अगर आपका कोई सिंबल ऐड हो रहा है, ऑलरेडी Dictionary में है, तो LZ78 में हम नेक्स्ट सिंबल को कंबाइन कंकैटिनेट कर लेते थे, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, जब भी हम नेक्स्ट सिंबल को कंकैटिनेट करेंगे तो हम पहले जैसे आपका पी ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है आपकी Dictionary में, तो हमने उसे कंकैटिनेट कर दिया कोई और नेक्स्ट सिंबल ए के साथ, तो इंडेक्स वैल्यू हम पी की सेंड करेंगे, और इंडेक्स वैल्यू किसकी सेंड करेंगे हम, इस पी पहले वाले सिंबल की, और Dictionary में हम ऐड करेंगे पी इंटू ए को। ठीक है, तो डायरेक्टली हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए ये बहुत बड़ा एक फ्रेज है, आप इसको बहुत ढंग से देखिएगा, बच्चे क्वेश्चन को लिखने में ही बहुत गलतियां करते हैं। ठीक है, मैं एक एग्जाम्पल ऐसा भी ले रही हूँ कि जब आपके पास इनिशियल Dictionary गिवन है, अगर इनिशियल Dictionary गिवन नहीं होती तो जैसे जैसे सिंबल एनकाउंटर होते हैं हम उसके अकॉर्डिंग अपनी Dictionary बिल्ड करते हैं, जैसे हमने प्रीवियस एग्जाम्पल में किया है। बट अगर आपको इनिशियल Dictionary गिवन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, it's a same procedure, हम उस Dictionary को यूज करके अपना आगे काम करेंगे। ओके, तो देखिए अगर ये क्वेश्चन आपके पूरा एक बहुत बड़ा फ्रेज है, इनिशियल Dictionary गिवन है, तो इस फ्रेज को हम कैसे LZW technique से एनकोड करते हैं। ओके, तो हम जैसे हमने LZ78 के केस में uh, पूरे एक टेबल बनाई थी, सिमिलर में हम यहाँ पर भी टेबल बनाएंगे और उसमें सिर्फ दो ही एंट्री लेंगे, एक लेंगे हम इंडेक्स की और एक एंट्री लेंगे हम एंट्री की।
ओके, अब ऑलरेडी अगर हमारी Dictionary इसमें बनी हुई है तो हम पहले ये एंट्री पहले इसमें मेंशन कर लेंगे। One two three four five, इसके लिए B space A B O W. वैसे ज्यादातर LZW के केस में जब क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो आपकी इनिशियल Dictionary गिवन होती है, इसीलिए मैंने क्वेश्चन इनिशियल Dictionary गिवन से ही किया है। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं पहले हमारे सिंबल W से। इसमें हमेशा ध्यान रखिएगा पॉइंटर को यूज करिएगा और जहां पे सिंबल हमारा खत्म हो जाए नेक्स्ट इटरेशन में हम उसी सिंबल से ही आगे Encoding स्टार्ट करेंगे। ओके, सो पहला हमारा सिंबल आया W, तो हमारा पॉइंटर पहले सिंबल पे आया W। तो अगर हम अपनी Dictionary, जो मैं Dictionary ऑलरेडी गिवन है उस Dictionary में देखें तो W हमारे पास ऑलरेडी है। ओके, तो मैंने पहले ही बताया था कि अगर जैसे P अगर हमारा Dictionary ऑलरेडी P symbol हमारा ऑलरेडी Dictionary में था तो हम उसको नेक्स्ट सिंबल के साथ कंकैटिनेट करते थे, पर वैल्यू हम किस किसकी इंडेक्स वैल्यू सेंड करते थे, P की। इन द सिमिलर मैनर अगर W के लिए W ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो W की आप इंडेक्स वैल्यू क्या है फाइव, तो इस W के लिए मैं आंसर यहीं लिख देती हूँ। आप इंडेक्स वैल्यू क्या सेंड करेंगे फाइव, और इसको हम किसके साथ कंकैटिनेट करेंगे, A के साथ। तो अब हमारा जो सिंबल ऐड होगा Dictionary में वो क्या Dictionary में ऐड होगा, डब्ल्यू ए। तो आपकी सिक्स्थ एंट्री पर आपका ऐड हो जाएगा डब्ल्यू ए। ओके, अगेन मैं फिर से बताऊंगी कि अगर ये सिंबल जिस ए पे खत्म हुआ है तो आपको ए से ही स्टार्ट करना है LZW के केस में, ये हमेशा याद रखिएगा। अब यहाँ देखिए आप ए लास्ट सिंबल आपने ए यूज किया तो आप ए से स्टार्ट करेंगे तो ए ऑलरेडी हमारा एग्जिस्ट करता है Dictionary में, तो इसको हम इस ए को हम कंकैटिनेट करेंगे अपने नेक्स्ट सिंबल के साथ जो कि है ए बी। ठीक है, ए बी को ए बी को तो हम ऐड करेंगे और इंडेक्स वैल्यू किसकी सेंड करेंगे, ए की, जो कि ए की इंडेक्स वैल्यू क्या है आपकी, यहाँ देखिए ए की इंडेक्स वैल्यू क्या है टू, तो इस ए के लिए हमने क्या सेंड करा टू, और अपनी Dictionary में हम ऐड करेंगे सेवन पर ए बी। ओके, तो लास्ट सिंबल हमारा ये बी यूज हुआ है। ओके, अब जब ये बी पे खत्म हुआ है तो बी से ही स्टार्ट करना है, तो बी आपका देखिए अपने Dictionary में ऑलरेडी ऐड है, तो इसको हम नेक्स्ट सिंबल फिर से कंकैटिनेट करेंगे किसके साथ, अब हमारा पैटर्न क्या बन जाएगा बी बी। तो हमने एट्थ एंट्री पर बी बी को ऐड करा और बी की entry index value that is three, इसको हमने सेंड कर दिया। इसी तरीके से हमें आगे क्वेश्चन करना है तो हम ये करते जाते हैं फटाफट। अब बी पे हमारा ये खत्म हुआ है, फिर से हमने बी ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो हमने इसे फिर से कैसे कंकैटिनेट करा बी ए के साथ। अब चेक करिए क्या आपकी Dictionary में जो आप बिन कॉन्सिक्यूटिवली बनाते मतलब साइमल्टेनियसली बनाते जा रहे हैं इस बी ए में ये ऐड नहीं है, तो हम क्या करेंगे नाइन्थ एंट्री पर बी ए को ऐड करेंगे और इस बी ए में से किसकी वैल्यू सेंड करेंगे बी की, तो बी की एंट्री अगेन क्या है थ्री, तो हमने यहाँ सेंड, जो ये आपका आउटपुट आ रहा है फाइव टू थ्री, यही आपका आउटपुट और यही हम आगे रिसीवर एंड पर साइमल्टेनियसली इसको सेंड करते हुए जा रहे हैं। हमें पूरे सर्च बफर में हमारा ये था कि जब तक हमारे डबलेट्स नहीं ट्रिपलेट्स नहीं आ रहे थे, हम उसको सेंड नहीं कर पा रहे थे बट यहाँ पर हम साथ ही साथ सेंड भी कर रहे हैं। अब क्वेश्चन का देखिए ए पर ध्यान देखिए, यहाँ पर ये ए पर खत्म हुआ है तो ए से ही स्टार्ट करना है। तो ए को जब आप स्टार्ट करेंगे तो ए आपका Dictionary में ऑलरेडी है। तो हम इस ए को किसके साथ कंकैटिनेट करेंगे? बी स्पेस के साथ। अब यहाँ देखिए पैटर्न क्या बना हमारा? ए बी स्पेस अब चेक करिए Dictionary में ए बी स्पेस है? नहीं है। तो हम क्या करेंगे? टेंथ एंट्री पर ए बी स्पेस आप एक तरीका और देखिए, जिससे आप खत्म कर रहे हैं, उसी पे नेक्स्ट एंट्री पे स्टार्ट कर रहे हैं। ए पे खत्म किया नेक्स्ट एंट्री ए से स्टार्ट हुई। तो ए बी स्पेस को आपने ऐड कर लिया और ए बी स्पेस में से किसकी वैल्यू सेंड करेंगे? ए की। तो ए की वैल्यू क्या है? That is to तो आपने यहाँ पर टू सेंड कर दिया। ओके now B space पे खत्म किया तो बी स्पेस से ही स्टार्ट करना है। तो बी स्पेस आपका ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो नेक्स्ट आपका पैटर्न क्या बना? B space W B space W अब Dictionary में देखिए बी स्पेस डब्ल्यू कहीं पर है? नहीं है। तो इलेवेंथ एंट्री पर हमने बी स्पेस डब्ल्यू को ऐड करा और इस बी स्पेस डब्ल्यू में से वैल्यू किसकी सेंड करी हमने? बी स्पेस की। तो बी स्पेस की वैल्यू क्या है? वन तो यहाँ पर हमारी वैल्यू सेंड हो गई वन सिमिलर मैनर में नेक्स्ट देखिए अब आपको लॉन्गेस्ट देखना, अब मेन केस अब आएँगे। डब्ल्यू पर खत्म हुआ तो डब्ल्यू से स्टार्ट करेंगे तो नेक्स्ट पैटर्न हमारा क्या बना? W A but W A हमारा Dictionary में ऑलरेडी एडेड है तो हम नेक्स्ट पैटर्न क्या बनाएँगे? फिर से डब्ल्यू ए के साथ हम और नेक्स्ट सिंबल को कंकैटिनेट करेंगे। तो यहाँ अपने स्ट्रिंग में देखिए डब्ल्यू ए के साथ नेक्स्ट सिंबल क्या है? डब्ल्यू ए बी तो हमारा पैटर्न क्या बना? डब्ल्यू ए बी तो ट्वेल्थ एंट्री पर आपने ऐड किया डब्ल्यू ए बी और डब्ल्यू ए बी में से डब्ल्यू ए ऑलरेडी एग्जिस्ट था तो डब्ल्यू ए की वैल्यू को हम सेंड करेंगे, जो कि हमारी डब्ल्यू ए की एंट्री क्या है? सिक्स तो हम यहाँ पर वन के बाद हम क्या सेंड करेंगे? सिक्स ओके अब बी पे ये बी पर खत्म हुआ है बी से ही स्टार्ट करेंगे। बी पर हमने नेक्स्ट कंकैटिनेट करा बी बी तो पैटर्न हमारा क्या बना? बी बी अब चेक करिए यहाँ पर आपका बी बी ऑलरेडी है। इसका मतलब मुझे इस बीबी को फिर नेक्स्ट सिंबल के साथ कंकैटिनेट करना है। तो बीबी को हम नेक्स्ट किसके साथ कंकैटिनेट करेंगे? ए के साथ। तो हमारा पैटर्न क्या बन जाएगा? बी बी ए तो थर्टींथ एंट्री पर हम बी बी ए को ऐड करेंगे और इस बी बी ए में बी बी ऑलरेडी एग्जिस्ट था तो बी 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 की वैल्यू क्या है? एट यहाँ पर हम वैल्यू को एट सेंड कर देंगे। ओके now ए पे खत्म हुआ है तो ए से स्टार्ट करना है तो नेक्स्ट पैटर्न क्या बना? ए बी स्पेस ये नीचे जाने की जगह मैं दोबारा से आगे फर्दर एंट्री यहीं पर बना रही हूँ।
थर्टीन तक हम ऑलरेडी यहाँ पे ले चुके थे, नेक्स्ट एंट्री हम यहाँ पर फोर्टीन की लेंगे, ठीक है। तो ए पी हमने यहाँ देखा, ए से हमने कंकैटिनेट करा, पैटर्न क्या बना हमारा, ए बी स्पेस। ओके, तो ए बी स्पेस में देखिए यहाँ पर A B space already exist कर रहा है टेंथ एंट्री पर, ठीक है। तो ए बी स्पेस को हम किसके साथ कंकैटिनेट करेंगे, डब्ल्यू के साथ। तो ये बनेगा ए बी स्पेस डब्ल्यू। तो फोर्टीन एंट्री पर ऐड हो जाएगा ए बी स्पेस डब्ल्यू और value A B space W में से ए बी स्पेस की हम वैल्यू वो सेंड कर देंगे। तो ए बी स्पेस की वैल्यू कितनी है यहाँ पर देखिए टेन, तो यहाँ पर हमने सेंड कर दी टेन। तो अभी जो आप एक तरीके से मैं आपको आंसर भी बताती आ रही हूँ, आपका आंसर बन रहा है five comma two comma three comma three comma two one six eight ten. Okay, यही आपका फाइनल आंसर होगा बाद में। अब नेक्स्ट ये क्वेश्चन मैंने इसलिए लिया इतना लॉन्गेस्ट कि आपको जो एग्जाम में कंफ्यूजन होती है वो सारे केसेस इसके अंदर बन जाएँगे। ओके, now जब ये डब्ल्यू पे खत्म हुआ है तो डब्ल्यू से हम स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट पैटर्न क्या बनेगा, W A, but W A already six पर है तो नेक्स्ट सिंबल को हम फिर से ऐड करेंगे। नेक्स्ट पैटर्न क्या बना, डब्ल्यू ए बी। आप चेक करें डब्ल्यू ए बी भी एग्जिस्ट करता है, तो हमने नेक्स्ट क्या बना, डब्ल्यू ए बी बी। तो फिफ्टींथ एंट्री पर आपका ऐड हुआ डब्ल्यू ए बी बी, पर इनमें से हम वैल्यू किसकी सेंड करेंगे, डब्ल्यू ए बी की। तो डब्ल्यू ए बी की वैल्यू क्या है यहाँ पर, ट्वेल्व, तो यहाँ पर हमने सेंड कर दी ट्वेल्व। तो टेन के बाद हमारा आंसर आ गया ट्वेल्व। नेक्स्ट देखिए बी पर यहाँ खत्म हुआ है, बी से ही स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट पैटर्न क्या बना, बी ए। चेक करें तो बी ए हमारा ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, तो कंकैटिनेट करें नेक्स्ट सिंबल के साथ। बी बी ए ऑलरेडी था, अब हम क्या लेंगे, B A B space. Check करिए बी ए बी स्पेस कहीं है, नहीं है, तो सिक्सटींथ एंट्री पर हमने ऐड करा B A B space, B A B space, और इस बी ए बी स्पेस में से बी ए की वैल्यू हम सेंड कर देंगे, ठीक है। तो बी ए की वैल्यू क्या है आपकी नाइन, तो ट्वेल्व के बाद आपका आउटपुट क्या आएगा इनकोड करके नाइन, तो ट्वेल्व के बाद आपका आउटपुट आ गया नाइन। नेक्स्ट देखिए बी स्पेस पे यहाँ पर खत्म हुआ है, बी स्पेस पर ही हम यहाँ स्टार्ट करेंगे। तो नेक्स्ट पैटर्न आपका बी स्पेस है, बी स्पेस ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है आपकी Dictionary में। नेक्स्ट पैटर्न बना बी स्पेस डब्ल्यू, आप चेक करिए बी स्पेस डब्ल्यू भी आपकी Dictionary में है। नेक्स्ट सिंबल को कंकैटिनेट करो बी स्पेस डब्ल्यू ए। अब चेक करिए बी स्पेस डब्ल्यू तो है पर बी स्पेस डब्ल्यू ए नहीं है, तो सेवनटीन्थ एंट्री पर हम ऐड करेंगे बी स्पेस डब्ल्यू ए, और बी स्पेस डब्ल्यू की एंट्री क्या थी इलेवन, यहाँ देखिए बी स्पेस डब्ल्यू की एंट्री क्या थी इलेवन, यहाँ पर हम, अ, बी स्पेस डब्ल्यू के लिए हम इलेवन को सेंड कर देंगे। तो नाइन के बाद आपका आउटपुट आ गया इलेवन। ओके, नेक्स्ट देखिए ए पर खत्म हुआ है तो ए से ही हमें स्टार्ट करना है इसे। ओके, तो ए को कंकैटिनेट करा A B, A B already exist करता है। अ, अगर आप अपनी Dictionary में देखें, अगर आप साथ साथ बना रहे हैं तो ए बी हमारा सेवेंथ एंट्री पर है, ठीक है। तो हम इसको फिर आगे कंकैटिनेट करेंगे ए बी बी के साथ। अब जरा अपनी Dictionary में देखिए कहीं भी ए बी बी है तो नहीं है, तो एटीन्थ एंट्री पर हमारा ऐड हुआ ए बी बी, और वैल्यू किसकी सेंड करेंगे, ए बी बी, मतलब पॉइंट, ये पॉइंटर आपके इसलिए हेल्प करेगा कि कहाँ पर आपका स्टॉप हो रहा है, कहाँ से आपको स्टार्ट करना है, वो हेल्प करेगा। ए बी की वैल्यू आप अगर अपनी Dictionary में देखें सेवन, तो इलेवन के बाद आपने सेंड करा सेवन। नेक्स्ट बी पर खत्म हुआ है इस पर, तो यहाँ पर हम बी से ही स्टार्ट करेंगे। बी के साथ कंकैटिनेट करा ए, तो बी ए की एंट्री ऑलरेडी नाइन में है, छोड़ दीजिए इसे। B A B space B A B space. अब जरा चेक करिए आप, बी ए बी स्पेस आपका कहीं है, B A B space already sixteen पर एंट्री है। फिर दोबारा नेक्स्ट सिंबल को कंकैटिनेट करेंगे B A B space W, तो नाइनटीन पर आपका B A B space W को ऐड करेंगे और बी ए बी स्पेस की वैल्यू क्या है sixteen, B A B space की वैल्यू सिक्सटीन, तो इसकी वैल्यू को हम यहाँ पर सेवन के बाद सेंड कर देंगे। ओके, नेक्स्ट देखिए डब्ल्यू पे खत्म हुआ, डब्ल्यू से स्टार्ट करिए। नेक्स्ट पैटर्न क्या बना, B W O, W O कहीं भी नहीं है, तो ट्वेंटी पे आपने ऐड करा डब्ल्यू ए, और वैल्यू किसकी सेंड करेंगे हम, डब्ल्यू ओ को तो ऐड करा लेकिन सेंड किसकी करेंगे, डब्ल्यू की। डब्ल्यू की अगर वैल्यू आप देखो तो क्या है आपकी फाइव, तो सिक्सटीन के बाद हमने फाइव को भेजा। नेक्स्ट देखिए ओ पर खत्म हुआ है, ओ से ही स्टार्ट करेंगे तो बना आपका पैटर्न ओ ओ, तो सिंगल ए ओ फोर्थ एंट्री पर ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, तो हम एंट्री ऐड करेंगे डबल ओ की, तो ट्वेंटी वन पर हमारा ऐड हुआ डबल ओ और सिंगल ओ की वैल्यू फोर थी, वो हम यहाँ पर हम फोर को सेंड कर देंगे, तो फाइव के बाद आपका फोर चला गया। नेक्स्ट देखिए ओ के बाद नेक्स्ट सिंबल किसके साथ कंकैटिनेट हुआ, ओ बी स्पेस, तो ओ बी स्पेस तो आपका कहीं ऑलरेडी है ही नहीं, तो ट्वेंटी टू पे आपका ऐड हुआ ओ बी स्पेस और सिंगल ओ की वैल्यू जो कि फोर है वो हमने अगेन फिर से सेंड कर दी। ठीक है, देखिए बी स्पेस पे खत्म हुआ। नेक्स्ट आप क्या करोगे, बी स्पेस डब्ल्यू, तो बी स्पेस डब्ल्यू इलेवन पर एंट्री ऑलरेडी है। नेक्स्ट ऐड करेंगे B space W O. Okay, तो बी स्पेस डब्ल्यू ओ नहीं है कहीं भी Dictionary में, तो 23 एंट्री पर हमने ऐड करा बी स्पेस डब्ल्यू ओ और बी स्पेस डब्ल्यू की एंट्री जो 11 थी वो हमने यहाँ पर सेंड कर दी, तो 4 के बाद हमारा 11 चला गया। ठीक है, नाउ, uh, हमारा इस ओ पर खत्म हुआ है तो नेक्स्ट ओ ओ, तो डबल ओ की एंट्री ऑलरेडी 21 पर है तो हम इसको कंकैटिनेट करेंगे O B double O B space का, तो 24 पे एंट्री हो गई डबल ओ बी के साथ, और डबल ओ की एंट्री क्या है 21, तो यहाँ पर हम 21 को यहाँ सेंड कर देंगे। अब लास्ट देखिए आप, बी स्पेस पे खत्म हुआ है, बी स्पेस पे स्टार्ट करेंगे तो B space W, B space W 11 पर एंट्री है, छोड़ दीजिए। B space W O, B space W O entry आपकी यहाँ देखिए 23 पर ऑलरेडी है, तो नेक्स्ट देखिए pattern B space W, next symbol आपका डब्ल्यू फिर से ओ आ गया, तो B space W O O ये नहीं है, तो 25 पर आपने ऐड करा बी स्पेस डब्ल्यू ओ ओ और वैल्यू किसकी सेंड करेंगे बी स्पेस डब्ल्यू ओ की, तो बी स्पेस डब्ल्यू ओ की एंट्री कितनी है 23, तो ये आपने 23 सेंड कर दिया। तो इस पूरे बड़े से सीक्वेंस के लिए ये आपका फाइनल आंसर है। इसी तरीके से आप अपने LZW की Encoding कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसका मैं डिकोडिंग दिखाऊंगी। Thank you.